तो गाइज ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें काफी कुछ पूछा गया है। बेसिकली देखिए Compound P है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये दिया हुआ है और HCl से रिएक्ट करने के बाद कोई फिल्टर बना। अब क्या है कि फिल्टर बेसिकली देखिए रिएक्शन हुई, अब उसमें जो फिल्ट्रेट निकला और रेसिड्यू निकला वो वाली बात है। इन्होंने कहा कि जो आपका रेसिड्यू है, the compound P is neutral, residue Q gives effervescence with sodium bicarbonate while R reacts with Hinsberg reagents to give a solid soluble in NaOH। अब इसमें आपको दो चीज पता होनी चाहिए कि सोडियम जो बाइकार्बोनेट है इसके साथ जब भी आपके कार्बोक्सिलिक एसिड्स रिएक्ट करते हैं तो CO2 हमेशा रिलीज होती है और जो ये effervescence है ये बेसिकली CO2 गैस की होती है। समझ में आया? देखिए कैसे R C double O O H है और मैं N A H C O three के साथ रिएक्शन कर रहा हूं तो क्या होगा, सोडियम जो बाइकार्बोनेट है हमेशा H पॉजिटिव निकाल लेते हैं ऐसे। समझ में आया? देखिए क्या होगा, Na plus H C O three negative, तो ये एसिडिक H है, इसने खींच लिया तो H two C O three निकाल लिया and R C double O O negative N A positive, ये ऐसे फॉर्म में रह जाता है। समझ में आया? अब तक ये समझना, H two C O three एक बहुत ही अनस्टेबल एसिड है आपका, जनरली ये ब्रेक हो जाता है H two O and C O two में। ये हमेशा याद रखना गाइस, बहुत बार ऐसी चीजें पूछी जाती है। कभी-कभी एच टू सी ओ थ्री भी दे देते हैं इसमें कुछ क्वेश्चन, तो आपको एच टू सी ओ थ्री लेना था, लेकिन सी ओ टू हमेशा ये ब्रेक होकर सी ओ टू बन जाता है। तो ये जो effervescence है सी ओ टू की ऐसे होती है, ठीक है। ये तो मुझे समझ में आ गया कि जो Q है एक कार्बोक्सिलिक एसिड होना चाहिए, समझ में आया। अब कहा है कि Hinsberg टेस्ट के बाद ये जो, आ, सॉलिड सोल्यूबल इन NaOH दे रहा है। देखिए Hinsberg टेस्ट की ये देखिए, Hinsberg test primary amines, secondary amines और टर्शियरी अमाइंस का होता है। प्राइमरी अमाइन देखिए ये हो गया Hinsberg reagent, benzene sulphonyl chloride के साथ जब आप रिएक्शन करते हो तो ये आपका ये compound बनता है जो कि सोल्यूबल होता है इन एक्वस NaOH। और सेकेंडरी अमाइन के साथ जब आप रिएक्शन कराते हो वो इनसॉल्यूबल होता है इन एक्वस NaOH। इस चीज को आप जरूर याद रखना, ठीक है। ये चीज, ये जो बात है हमेशा ध्यान रखना कि जो प्राइमरी अमाइन है सोल्यूबल इन NaOH जो compound देगा एक्वस NaOH, और सेकेंडरी अमाइन इज इनसॉल्यूबल। तो इसका मतलब अगर आप ये देख रहे हो तो अगर R react with Hinsberg reagent to give a solid soluble in NaOH, इसका मतलब जो ये आपका फिल्ट्रेट है ये क्या हो गया, एक प्राइमरी अमाइन हो गया। तो अब क्या होगा कि Compound P एक ऐसा होना चाहिए जिसमें एक कार्बोक्सिलिक की जब वो HCl के साथ रिएक्शन करे कार्बोक्सिलिक एसिड भी देना चाहिए उसे, और एक प्राइमरी अमाइन भी देना चाहिए, तब आप कह सकते हो कि हाँ वो मेरा Compound P है। अब एक बात देखिए, अब फर्दर इसमें एक और अब अच्छा क्वेश्चन है। अब एक चीज देखिए गाइस, आपने सुना होगा hydrolysis of amides with acids या एक्वस एसिड, ओके। तो हाइड्रोलिसिस हो रहा है अमाइड्स का विद एसिड यानी HCl basically, जिसमें सो कुल मिला के देखिए रिएक्शन क्या है कि अगर आपका इस टाइप का कोई compound है और इसकी आप रिएक्शन HCl के साथ कर रहे हो तो देखिए क्या होता है, ये जब HCl है H3O positive के साथ रिएक्शन करा दो, HNO3 दे दो, सो सेम ही बेसिकली एसिडिक कंडीशन होनी चाहिए। तो इसमें क्या होता है कि कुल मिला के ये जो बॉन्ड है इस सी डबल बॉन्ड ओ का और एन का, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, ठीक है। जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो देखिए क्या होता है कि इधर तो आपका जुड़ जाएगा OH और इधर आपका हो जाता है H, ठीक है, H और OH, ये याद रखना गाइस। तो जब ये होगा तो इधर तो हो गया OH यानी कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया और इधर आपका अमाइन टाइप के बन गए इस, राइट, ये आर आर है कुछ भी मान लो इसमें। तो कुल मिला के अगर ये एन और सी डबल ओ ये ब्रेक करके एसिड इस तरह बनाना है, तो अब वन बाई वन देखते हैं कि किसमें क्या दिख रहा है। सो इसको जब आप ब्रेक करोगे यहाँ तो क्या बन जाएगा, एक तो आपका बन गया ये C double bond O O H और दूसरा बन गया आपका N H C H three. But ये तो ठीक है कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया ये, लेकिन ये आपका प्राइमरी अमाइन था तो ये सेकेंडरी अमाइन हो गया। देखिए नाइट्रोजन दो कार्बन से जुड़ा हुआ है तो सेकेंडरी अमाइन हो गया, तो this is इसकी वजह से इनकरेक्ट हो गया, ठीक है। सेकंड ऑप्शन को देखते हैं, इस बॉन्ड को ब्रेक करो तो सेम ये बॉन्ड हुआ OH जोड़ दिया इधर और इधर ये सी एच थ्री है चलो, और इधर है आपका एन एच था, इधर एच, तो this is a primary amine दिख रहा है, समझ रहे हो। तो मुझे ये दिख रहा है कि प्राइमरी अमाइन भी हो गया और कार्बोक्सिलेट एसिड हो गया, तो this is my correct answer. बाकी को भी देख लेते हैं। देखिए अब इसमें गौर से देखिए इस वाले को, अगेन ये बॉन्ड ब्रेक हुआ सी डबल ओ ओ एच और इधर एच जुड़ गया, अमोनिया निकली, लेकिन अमोनिया आपका Hinsberg टेस्ट नहीं दे रही है, करेक्ट, क्योंकि this is not a primary amine. देखिए एन है, अगर एक कार्बन से जुड़ा हुआ है प्राइमरी, दो कार्बन से जुड़ा है सेकेंडरी और तीन कार्बन से जुड़ा है तो टर्शरी, तो इसकी वजह से ये भी नहीं है। सेम इसमें अगर आप देखते हो, ये तो इन सबसे ही डिफरेंट एग्जाम्पल था। इसमें क्या है, एच सी डबल ओ और इसके बीच में तो कोई है नहीं, यानी एच सी एल इसमें डायरेक्ट अटैक कर देगा, यानी ये एच पॉजिटिव हो जाएगा, और अगर ये ब्रेक होने की भी कोशिश करेगा तो यहाँ रिंग पे पॉजिटिव चार्ज अनस्टेबल हो जाएगा। तो कुल मिला के ये रिएक्शन कहीं जा नहीं रही है। तो मेरा जो प्रोडक्ट है, करेक्ट आंसर है, is option number two. I hope guys आपको क्वेश्चन समझ में आएगा।